Subscribe adda247 and press the bell icon.
Good morning friends, स्वागत है आपका SSC अड्डा पर। मैं आपके साथ हाजिर हूं आज टू the point में। टू the point में हम लोग वैसे टॉपिक्स को देखते हैं, छोटे टॉपिक्स को देखते हैं जिससे रिलेटेड सभी सवालों को भी हम लोग देखते हैं, जिससे रिलेटेड जो वन लाइनर फैक्ट्स होते हैं उन सभी फैक्ट्स की हम लोग चर्चा करते हैं। तो जल्दी जल्दी आप लोग जुड़ जाएं, फिर हम लोग आज के टॉपिक की स्टार्ट करेंगे। इसमें जो ये हमारा टू the point है, इसमें हम लोग अभी तक हम लोगों ने आई के बारे में देखा है, टीथ के बारे में देखा है, फिर हम लोगों ने मीथेन के बारे में देखा है। इसी तरह जो छोटे छोटे टॉपिक्स और उससे रिलेटेड जो फैक्ट्स हैं जो कि डायरेक्ट एग्जाम में पूछे जाते हैं उसकी हम लोग यहाँ पर चर्चा करते हैं, ठीक है ना। तो आज का जो हमारा टॉपिक है दोस्तों, आज आप लोगों के कमेंट में देखता हूँ और उससे मैं कमेंट से ही टॉपिक को सेलेक्ट करता हूँ। तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो है ग्लास। फिर इसके ऊपर हम लोग आगे भी चलेंगे, तो जो आप लोग कमेंट में बिल्कुल आप लोग टॉपिक वही सजेस्ट करते रहें कि सर इस टॉपिक पे लाना या इस टॉपिक पे, इसी तरह मैं आप लोगों के कमेंट से उठाता रहूँगा टॉपिक और उसी पर मैं वीडियो बनाता रहूँगा, ठीक है। तो आज का हमारा जो टॉपिक है वो हम लोगों का टॉपिक है ग्लास, क्योंकि ग्लास से कई सारे प्रश्न पूछे जाते हैं। जैसे यहाँ से प्रश्न पूछा जाता है फ्लिंट ग्लास क्या होता है, पायरेक्स ग्लास क्या होता है, है ना, क्वार्ट्ज ग्लास क्या होता है, जो टेलीस्कोप का लेंस बना होता है वो किससे बना होता है। ग्लास के कलर से प्रश्न पूछा जाता है कि जो ग्लास का डिफरेंट डिफरेंट जो कलर होता है, कांच का जो अलग अलग कलर होता है वो किसके कारण होता है। ऐसे प्रश्न यहाँ से कंपोजिशन पूछा जाता है कि कांच का जो कंपोजिशन है कैसा होता है। तो यहाँ से लगभग 15 से 20 प्रश्न पूछे जाते हैं एग्जाम में, 20 प्रश्न के आसपास। तो आज हम लोग उन्हीं फैक्ट्स की चर्चा करेंगे इस ग्लास के अंदर। ग्लास का मतलब होता है दोस्तों कांच, और एक्चुअल जो कांच होता है ना, कांच कुछ इसी प्रकार का दिखता है। ये जो होता है ना कांच जो होता है, रॉ जो ग्लास होता है वो इसी तरीके का दिखता है, और इसी से हम लोग उसे सीट में अलग अलग फॉर्म में क्या करते हैं, चेंज करते हैं इसी से, ठीक है ना। तो देखते हैं आज ग्लास के अंदर के हम लोग इंपॉर्टेंट फैक्ट्स को। आज का जो सबसे पहला फैक्ट हमारा ग्लास के बारे में, तो यहाँ पर देखिए जो ग्लास है, सबसे पहला ग्लास बना किससे होता है। ग्लास में 3 मेन मटेरियल्स होते हैं, मेन कंपोनेंट्स होते हैं। सबसे पहला कंपोनेंट होता है इसका सैंड। सैंड यानी जिसे हम लोग नॉर्मली बालू बोलते हैं, लेकिन सैंड का जो होता है एक्चुअल में सैंड क्या होता है, SiO2, या जिसे हम लोग क्या बोलते हैं, सिलिकॉन डाइऑक्साइड। तो कई बार दोस्तों ऐसे भी प्रश्न पूछा जाता है what is formula of sand, या फिर सिलिकॉन डाइऑक्साइड को और क्या कहा जाता है, या बालू का रासायनिक नाम क्या है, ऐसे भी प्रश्न पूछा जाता है, या सैंड का फॉर्मूला क्या है, ऐसे भी प्रश्न पूछा जाता है। तो ये चीज़ आप याद रखेंगे। सबसे पहला जो होता है इसमें क्या होता है, सैंड होता है। दूसरी बात करें तो यहाँ पर क्या होता है, लाइम स्टोन यानी CaCO3 यानी कैल्शियम कार्बोनेट है ना, जिसे हम लोग चूना पत्थर कहते हैं, ये होता है। और तीसरा याद रखेंगे दोस्तों सोडियम कार्बोनेट या Na2CO3 भी इसके निर्माण में यूज किया जाता है। यानी कि जो ग्लास होता है ना, ग्लास के बनाने में जो सबसे मेन चीज़ होता है वो होता है सैंड होता है, फिर होता है लाइम स्टोन। ये देखिए ये हमारा सैंड है, ठीक है ना, ये जो है ये हमारा लाइम स्टोन है, लाइम स्टोन यानी जिसे हम लोग CaCO3 कहते हैं, ठीक है ना। और सोडियम कार्बोनेट के बारे में पता है आप लोगों को, इसे क्या कहा जाता है, इसे वॉशिंग सोडा भी कहते हैं। इसे हम लोग क्या बोलते हैं, वॉशिंग सोडा या धावन सोडा कहा जाता है सोडियम कार्बोनेट को। जबकि NaHCO3, जो NaHCO3 होता है इसे हम लोग क्या बोलते हैं दोस्तों, इसे सोडियम बाइकार्बोनेट कहते हैं और इसे कहा जाता है बेकिंग सोडा। ये सारे फैक्ट भी आप याद रखेंगे, काफ़ी इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं और सवाल आपके यहीं से पूछे जाते हैं अलग अलग एग्जाम्स में। तो ये हमारा पहला फैक्ट था, ये कंपोजिशन ऑफ हमारा ग्लास यानी कांच का हमारा कंपोजिशन था जिसमें ये तीन चीज़ें होती है, आपने इसे याद रखना है। अब हम लोग चलते हैं अगले फैक्ट्स के ऊपर। तो अगला फैक्ट याद रखेंगे, कई बार पूछा जाता है सबसे पहले ग्लास जो है कहाँ पर मैन्युफैक्चर किया गया था, सबसे पहले ग्लास को कहाँ पर बनाया गया था। तो दोस्तों याद रखेंगे सबसे पहले ग्लास जो बनाया गया था वो कहाँ पर बनाया गया था, इजिप्ट में। ऐसे भी प्रश्न जैसे कई बार पूछा जाता है प्रश्न कि पेपर की शुरुआत कहाँ से हुई थी, तो आप लोगों को पता है दोस्तों पेपर कहाँ से शुरुआत हुई थी, कागज की शुरुआत हुई थी चीन से, है ना। कहाँ से हुई थी, चीन से शुरुआत हुई थी। और जो कागज़ बना होता है दोस्तों ये किससे बना होता है, सेलुलोज से बना होता है, ये भी आपको पता है। लेकिन कई बार आपसे पूछा जाता है जो ग्लास होता है ना, ग्लास ये सबसे पहले कहाँ से, इजिप्ट से शुरू होता है। और इजिप्ट का कैपिटल कहाँ है दोस्तों, that is Cairo, ये भी आप याद रखेंगे, या जिसे हम लोग हिंदी में काहिरा बोलते हैं। तो यानी इसकी शुरुआत मिस्र से हुई थी, ये भी ध्यान में रखेंगे। अगले फैक्ट पे चलते हैं दोस्तों हम लोग। अगला फैक्ट हमारा एक होता है वाटर ग्लास। वाटर ग्लास यहाँ पर या ये मत समझिएगा कि ये जो वाटर, बस मैंने इसे समझाने के लिए यहाँ पर वाटर ग्लास का यूज़ किया, वाटर और ग्लास का। ये एक्चुअल वाटर ग्लास ग्लास का एक टाइप होता है, डिफरेंट टाइप ऑफ ग्लास होते हैं। तो यहाँ पर जो वाटर ग्लास होता है ना, ये किससे मिलकर बना होता है, तो सोडियम सिलिकेट से। और सोडियम सिलिकेट को जब हीट करते हैं किससे, सोडियम कार्बोनेट और सिलिका के साथ, तो ये हमारा बनता है वाटर ग्लास। यानी कि देखिए यह सोडियम कार्बोनेट और सिलिका को गर्म करके सोडियम सिलिकेट के यौगिक से निर्मित होता है। कई बार पूछा जाता है कि वाटर ग्लास किससे बना होता है, तो याद रखेंगे सोडियम कार्बोनेट और सिलिका को जब गर्म करते हैं तो वो बनाता है Na2SiO3। तो यही होता है हमारा वाटर ग्लास। और ये जो वाटर ग्लास होता है ना, ये पानी में यानी वाटर में क्या होता है दोस्तों, सॉल्यूबल होता है, ये आपको पता होनी चाहिए, ठीक है। तो ये हमारा तीसरा फैक्ट था। अब हम लोग चलते हैं दोस्तों अगले फैक्ट की तरफ। अगला फैक्ट देखते हैं, ग्लास, सोडा ग्लास जो होता है, सोडा ग्लास जो एक ग्लास का अगला टाइप है सोडा ग्लास जो बना होता है दोस्तों, याद रखेंगे ये सोडियम कार्बोनेट, कैल्शियम कार्बोनेट और सिलिका से मिलकर। It is used in making tubelights, है ना। ये किस को बनाने में यूज़ किया जाता है? ट्यूबलाइट को बनाने में, जो बॉटल्स होते हैं बॉटल्स को बनाने में, और जो लेबोरेटरी के जो इक्विपमेंट्स होते हैं ना, जो लैब में जो इक्विपमेंट यूज़ करते हैं उसको बनाने में, और डेली जो हम लोग घरों में बर्तन यूज़ करते हैं उस बर्तन को यूज़ करने में, जो यूटेंसिल हम लोग घरों में बर्तन यूज़ करते हैं ना, घरेलू बर्तन जो कांच के होते हैं, उसमें भी किसका यूज़ होता है? इस सोडा ग्लास का यूज़ होता है। तो दोस्तों प्रश्न पूछा जाता है कि ट्यूबलाइट जो है वो किस कांच से बना होता है? ट्यूबलाइट दोस्तों याद रखेंगे किस कांच से बना होता है? सोडा ग्लास या सोडा कांच से मिलकर बना होता है, आपने याद रखनी है, ठीक है ना। कई बार पूछा जाता है बॉटल्स जो होते हैं वो किससे बने होते हैं। यहाँ पर मैंने ये बॉटल बनाया हुआ है और यहाँ पर ये बॉटल बस समझाने के लिए है, है ना। ये जो बॉटल होता है या फिर ये जो घरों में जो ग्लास यूज़ करते हैं हम लोग, जो घर में कांच के बर्तन यूज़ करते हैं, वो किससे? सोडा ग्लास से ही बना होता है, ठीक है ना। अब हम लोग बात करते हैं इसके आगे, सोडा से याद रखना ये जो बॉटल है ना, सोडा से याद रखना है बॉटल, और यानी जो बॉटल बना होता है ना वो किससे बना होता है? वो इसी सोडा ग्लास से बना होता है। और जो ट्यूब लाइट होती है ये भी किससे बनी होती है? ये भी इसी सोडा ग्लास से बनी होती है। और ट्यूब लाइट में दोस्तों कौन सी गैस भरी जाती है? याद रखेंगे इसमें किसका वेपर भरा जाता है? Hg या पारा का वेपर भरते हैं। और इसमें क्या मिलाया जाता है? इसमें नियॉन और आर्गन गैस इसमें भरते हैं। किसके अंदर? तो मरकरी या ट्यूब लाइट के अंदर। क्लियर है पॉइंट। और ये जो देख रहे हैं पूरे जो केमिकल लेबोरेटरी में जो इक्विपमेंट्स बने होते हैं, ये सारे इक्विपमेंट्स जो कांच के बने होते हैं वो भी किससे? इसी सोडा ग्लास से बने होते हैं, आपने याद रखनी है। अगले मुद्दे पर चलते हैं दोस्तों। अगला मुद्दा है हमारा फ्लिंट कांच। जो फ्लिंट ग्लास होता है ना, फ्लिंट ग्लास किससे बना होता है? तो ये किससे बना होता है आपने ये भी याद रखना, ये भी इंपॉर्टेंट है, यहाँ से भी प्रश्न बनते हैं, है ना। फ्लिंट कांच जो बना होता है वो पोटेशियम कार्बोनेट से बना होता है। और इसका यूज, दो चीज़ें आपको याद रखनी है अलग अलग डिफरेंट टाइप ऑफ ग्लास से। सबसे पहला तो कौन सा कांच किससे बना होता है और उसका क्या यूज है, यहाँ से आपके एग्जाम में प्रश्न बनते हैं। तो याद रखेंगे जो फ्लिंट कांच है वो किससे बना होता है? पोटेशियम कार्बोनेट से। और इसका यूज कहाँ पर होता है? Making electric bulbs. ये देख रहे हैं इलेक्ट्रिक बल्ब जो है, और इलेक्ट्रिक बल्ब में ये जो देख रहे हैं इसे क्या बोलते हैं हम लोग? फिलामेंट। और ये जो फिलामेंट बना होता है दोस्तों ये किसका बना होता है? This is made up of tungsten. Tungsten का यूज़ क्यों किया जाता है? क्योंकि टंगस्टन जो होता है वो सबसे ज़्यादा, इसका मेल्टिंग पॉइंट जो होता है ना सबसे ज़्यादा हाई होता है किसका? टंगस्टन का। और इसका मेल्टिंग पॉइंट दोस्तों लगभग 4000 डिग्री सेल्सियस के आसपास होता है, आपने याद रखना है। तो इलेक्ट्रिक बल्ब में दोस्तों गैस कौन सी भरी जाती है? तो याद रखेंगे इलेक्ट्रिक बल्ब के अंदर एक गैस भरी जाती है जिसे हम लोग बोलते हैं आर्गन। और ये आर्गन इसलिए भरी जाती है क्योंकि यह आर्गन क्या करता है? टंगस्टन की लाइफ को इंक्रीज करता है, ठीक है ना। तो यहाँ पर आप याद रखें ये किससे? पोटेशियम कार्बोनेट से बना होता है। इसका यूज कहाँ पर करते हैं? बिजली के बल्ब में।
कैमरे का जो लेंस होता है, जो भी कैमरा होता है ना, कैमरे का ये जो देख रहे हैं लेंस जो बना हुआ है, ये कैमरे का लेंस भी किससे बना होता है, ये भी आपके फ्लिंट ग्लास से। और वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, कई बार पूछा गया एग्जाम में, कैमरे का लेंस, टेलीस्कोप जो होता है, टेलीस्कोप का लेंस वो किससे बना होता है, किस कांच से, तो वो फ्लिंट कांच से बना होता है, आपने याद रखनी है, ठीक है ना। अब चलते हैं हम लोग दोस्तों अगले फैक्ट की तरफ। अगले फैक्ट को देखते हैं। जो अगला फैक्ट है हमारा, याद रखेंगे क्रूक्स ग्लास। ये ग्लास का अगला टाइप है क्रूक्स ग्लास। ये किससे बना होता है, तो सीरियम ऑक्साइड और सिलिका से। यानी सिलिका जो है ना बेटा, याद रखेंगे मेन कंपोनेंट है हमारे किसका, कांच का। कांच का यानी कांच इंडस्ट्री जो होता है ना, उसका मेन रॉ मटेरियल ही क्या होता है, हर देखिए हर इंडस्ट्री का एक कच्चा माल होता है। जैसे रोटी मतलब जो ब्रेड की फैक्ट्री होती है उसके लिए कच्चा माल वीट है, जैसे मान के चलिए पिज्जा है तो उसके लिए कच्चा माल क्या है, मतलब हमारा मक्का है, है ना। इसी तरह अलग अलग इंडस्ट्री के लिए क्या होता है, अलग अलग रॉ मटेरियल होता है। तो उसी तरह कांच की इंडस्ट्री के लिए जो रॉ मटेरियल है ग्लास इंडस्ट्री के लिए, वो क्या है, सिलिका यानी बालू या रेत जिसे हम लोग बोलते हैं। तो ये जो बना होता है क्रूक्स ग्लास, वो किससे, सीरियम ऑक्साइड और किससे, सिलिका से मिलकर बना होता है। और इसका यूज़ कहाँ पर होता है, तो जो गोगल्स होता है ना, जो चश्मा होता है ना, चश्मे में जो ये कांच यूज़ किया जाता है ना, चश्मे में जो कांच यूज़ किया जाता है, जो भी आप चश्मा पहनते हैं, नॉर्मल जो गॉगल्स आप पहनते हैं, उसमें जो यूज़ किया जाता है कांच, वो कौन सा ग्लास होता है, वो क्रूक्स ग्लास होता है। आप याद रखेंगे जो सामान्य गॉगल्स होते हैं, याद रखना है जो सामान्य गॉगल्स होते हैं उसमें जो कांच यूज़ किया जाता है वो कौन सा कांच होता है, क्रूक्स ग्लास होता है। लेकिन जो जब हम लोग जो लेंस वाला चश्मा होता है, जो आंख के लिए होता है, जो आंख वाला चश्मा जिसमें कि लेंस होता है, है ना, याद रखेंगे उसके लिए अलग कांच होता है जिसकी हम लोग चर्चा करेंगे। यहाँ पर जो सामान्य गूगल्स जो होते हैं उसमें जो ग्लास यूज किया जाता है वो कौन सा होता है, क्रूक्स ग्लास होता है, आपका याद रखना है इसके। अब हम लोग चलते हैं अगले फैक्ट की तरफ। अगला फैक्ट हमारा क्राउन ग्लास। ये देखिए, ये जो क्राउन ग्लास है ना, ये किससे बना होता है, पोटेशियम ऑक्साइड, बेरियम ऑक्साइड और किससे मिलकर बना होता है, सिलिका से मिलकर। यहाँ देखिए फिर से है सिलिका, यानी कि सिलिका के ही साथ अलग अलग चीज़ें मिलाकर डिफरेंट डिफरेंट टाइप के ग्लास को तैयार करते हैं। यहाँ पर देखिए जो क्राउन ग्लास है, क्राउन ग्लास बना है पोटेशियम ऑक्साइड, बेरियम ऑक्साइड और सिलिका से <coughs> सॉरी। और इसका यूज जो होता है वो कहाँ पर होता है, लेंसेस ऑफ आई ग्लासेस। अब जो लेंस वाला जो चश्मा होता है ना, जैसे आँख में, आँख का लेंस जब ख़राब हो जाता है तो उसमें हम लोग पढ़ते हैं ना, जब मायोपिया होता है तो हम लोग कॉनकेव लेंस वाला चश्मा लगाते हैं, जब मायोपिया होता है तो कॉनकेव लेंस वाला लगाते हैं। और जब हाइपरमेट्रोपिया होता है, यानी कि जब हमारे आँख में दूरदृष्टि दोष होता है तो वहाँ पर हम लोग कॉन्वेक्स लेंस का यूज़ करते हैं। तो वहाँ पर जो लेंस जो बनता है ना, वो वाला लेंस वो किससे बनता है, वो हमारा इस क्राउन ग्लास से बनता है। आपने याद रखिएगा जो क्राउन ग्लास होता है, क्राउन ग्लास का जो लेंस वाले चश्मे होते हैं उसको बनाने में यूज़ किया जाता है। ठीक है, तो चलते हैं हम लोग अगले फैक्ट की तरफ। अगला फैक्ट है हमारा क्वार्ट्ज ग्लास। बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों, कई बार यहाँ से भी प्रश्न पूछा गया है।
This is also called silica glass. सबसे पहला पॉइंट तो यहाँ पर ये याद रखेंगे, इसी क्वार्ट्ज ग्लास को ही सिलिका ग्लास भी कहा जाता है, क्योंकि it is obtained by melting silica and ultraviolet rays emerge out through it. यानी कि क्वार्ट्ज ग्लास जो है इस सिलिका ग्लास भी कहा जाता है क्योंकि यह सिलिका पिघलने से प्राप्त होती है और इसके माध्यम से पराबैंगनी किरणें निकलती है। यानी कि ये जो क्वार्ट्ज ग्लास है ना, ये सिलिका को ही पिघलाकर तैयार किया जाता है। और याद रखेंगे इसका यूज कहाँ पर होता है, अल्ट्रावायलेट लैंप वाले बल्ब में, और कहाँ पर होता है, कंटेनर ऑफ केमिकल रिएजेंट्स में, यानी जो रासायनिक अभिकर्मकों में जो या प्रयोगशाला में जो यूज़ किए जाते हैं वहाँ पर उसके जो कंटेनर्स होते हैं ना, उन कंटेनर्स को बनाने में इस क्वार्ट्ज ग्लास का यूज़ किया जाता है। तो आप इसे भी याद रखेंगे, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर सबसे पहला चीज़ याद रखना है आपको, सिलिका ग्लास किसे कहा जाता है। कई बार पूछा जाता है जो अल्ट्रा वायलेट यानी पराबैंगनी किरण वाले जो लैंप होते हैं उसका मतलब उसे बनाने में किस ग्लास का यूज़ किया जाता है, या उसमें याद रखना है क्वार्ट्ज ग्लास का यूज़ किया जाता है। कई बार ऐसे भी प्रश्न पूछा जाता है किस प्रकार के कांच को सिलिका को पिघलाकर बनाया जाता है दोस्तों, तो याद रखेंगे क्वार्ट्ज ग्लास को सिलिका को पिघलाकर बनाया जाता है। अब देखिए ये जो अल्ट्रा वायलेट रेज वाला लैंप है और इसका यूज जनरली कहाँ पर होता है ना, स्विमिंग पूल में देखते हैं ना पानी जो ब्लू ब्लू कलर का नजर आता है, कहते हैं ना ब्लू है पानी पानी, तो ये जो ब्लू पानी है ना ये किसके कारण होता है, तो उसके अंदर क्या होती है, अल्ट्रा वायलेट लैंप्स लगी होती हैं और वहां से ब्लू मतलब कैसी बैगनी किरणें निकलती रहती है, जिसके कारण हमें क्या होता है, ये जो पानी है वो कैसा नजर आता है, ब्लू नजर आता है। एक्चुअली में ये पानी ब्लू होता नहीं है और ना ही इसमें कोई ब्लू कलर का रंग वगैरह नहीं मिलाया जाता, बल्कि इसके अंदर से क्या होती है ना, इसके अंदर कई सारे पराबैंगनी मतलब अल्ट्रा वायलेट वाली लैंप लगी होती है, जिसके कारण ये क्या होता है, हमें ऐसा नजर आता है। क्लियर है पॉइंट। तो दोस्तों हम लोग चलते हैं। अगर दोस्तों मजा आ रहा है ना आप लोगों को, तो आप लोग वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, है ना। जितना ज़्यादा लाइक शेयर करेंगे उतना ज़्यादा बच्चों तक ये पहुंचेगा, ठीक है ना। और जो नए छात्र देख रहे हैं वीडियो को, वो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। तो अगले फैक्ट की तरफ चलते हैं दोस्तों हम लोग। और आप लोगों का कोई भी डाउट आप लोग कमेंट में बताएंगे और सजेशन जरूर देंगे कि सर इस टॉपिक पर आपको अगला वीडियो आप इस टॉपिक पर लाइए, है ना। तो अभी मैं ज़्यादा जो मैक्सिमम टॉपिक लूँगा वो फिजिक्स और केमिस्ट्री का टॉपिक लूँगा, क्योंकि बायो एक्चुअली 11 बजे वाले क्लास में मैं पढ़ा रहा हूँ, उसके बाद फिर बायो के जो टॉपिक्स हैं उसके ऊपर भी मैं लाऊंगा। लेकिन अभी जो मैक्सिमम टॉपिक्स होंगे वो मैं कोशिश करूंगा कि फिजिक्स और केमिस्ट्री के टॉपिक। तो आप लोग कमेंट में सजेस्ट जरूर कीजिए कि सर इस टॉपिक पे आपको वीडियो लाना है अगला, ठीक है। तो अगले पॉइंट पे चलते हैं हम लोग। अगला पॉइंट देखते हैं पायरेक्स ग्लास। ये जो पायरेक्स ग्लास है दोस्तों, ये बैरियम सिलिकेट और सोडियम सिलिकेट से मिलकर बना होता है, ठीक है ना। और इसका यूज किस में किया जाता है, तो लेबोरेटरी इक्विपमेंट्स में, लेबोरेटरी इक्विपमेंट्स बनाने में और फार्मास्यूटिकल कंटेनर्स जो होते हैं उसको बनाने में भी इसका यूज़ किया जाता है। यानी कि बैरियम सिलिकेट और सोडियम सिलिकेट से बना है। और इसका यूज़ कहाँ पर, प्रयोगशाला उपकरण और दवा कंटेनर, यानी दवा जिसमें आती है ना, जो देखते हैं मेडिसिन, कफ सिरप, वो सब जिस कांच में आता है उसी में उसको किस कांच से बनाया जाता है, वो पायरेक्स ग्लास से निर्मित होता है। आपने ये चीज़ याद रखनी है, ठीक है ना। तो हम लोग चलते हैं दोस्तों अगले फैक्ट की तरफ। अगला फैक्ट है हमारा फोटोक्रोमेटिक ग्लास, है ना। जब फोटोक्रोमेटिक ग्लास की बात करते हैं दोस्तों तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, कई बार एग्जाम में यहाँ से प्रश्न पूछा जाता है, ठीक है ना। कई बार यहाँ से एग्जाम में प्रश्न पूछा जाता है फोटोक्रोमेटिक ग्लास से। जब हम लोग फोटोक्रोमेटिक ग्लास की बात करते हैं तो ये ग्लास है क्या, ये स्पेशल टाइप का ग्लास है which turns black in sharp shining light. Thus such glasses are used as light protector and eye reliever and thereby utilize in making eye lenses and goggles. The main reason of being black of such glasses is the presence of silver chloride. देखिए यहाँ से 3 से 4 प्रश्न आपके बनते हैं। सबसे पहला फोटोक्रोमेटिक ग्लास है क्या, यह एक विशेष प्रकार का ग्लास होता है जो कि तेज चमकने वाली रोशनी में काला हो जाता है। इस तरह के चश्मे का उपयोग प्रकाश रक्षक और आंखों के रिलीवर के रूप में किया जाता है और इस तरह का उपयोग आंखों में लेंस और चश्मे बनाने में किया जाता है, ठीक है ना। और ये बना किससे होता है, तो ये बना होता है याद रखेंगे सिल्वर क्लोराइड से बना होता है। तो सबसे इंपॉर्टेंट ये प्रश्न की जो फोटोक्रोमेटिक ग्लास होता है इसका क्या नेचर है, तो इस पे क्या होता है ना, जैसे ही सनलाइट ऐसे ग्लास पर पड़ता है तो वो क्या करता है, अपना कलर चेंज कर लेता है। जैसे देखिए ये जो पर्सन है इसने चश्मा लगाया हुआ है, ये नॉर्मल मतलब कंडीशन जब लाइट नहीं होगा तो चश्मा ऐसा ही दिखेगा, तो लेकिन जैसे ही सनलाइट पड़ेगा ना तो ये जो कलर होता है ना इसका कलर क्या हो जा रहा है, इसका कलर डार्क हो जा रहा है, है ना, सनलाइट के पड़ते ही। और ये इसका रीजन क्या होता है ना कि अल्ट्रा वायलेट रे जैसे ही इसके ऊपर पड़ता जाता है तो वो अपना कलर क्या करता रहता है, चेंज करता रहता है। जैसे जैसे रेज की मात्रा बढ़ती जाएगी वैसे वैसे उसका कलर भी देखिए क्या हो रहा है, यहाँ पर देखिए कलर भी उसका इंक्रीज होता जा रहा है। क्लियर है पॉइंट। और ये किससे बना हुआ है, तो याद रखेंगे ये सिल्वर क्लोराइड से बना हुआ है, AgCl2 जिसे हम लोग बोलते हैं। और इसी सिल्वर क्लोराइड को दोस्तों याद रखेंगे हॉर्न सिल्वर भी कहा जाता है। कई बार पूछा जाता है हॉर्न सिल्वर को किसे कहा जाता है, तो याद रखेंगे AgCl2 silver chloride को ही हॉर्न सिल्वर कहते हैं। और ये जो हॉर्न सिल्वर एक होता है जर्मन सिल्वर, एक होता है जर्मन सिल्वर, याद रखेंगे ये जो जर्मन सिल्वर होता है ना इसमें सिल्वर नहीं होता, ये किससे किससे मिलकर बनता है, कॉपर, जिंक और निकल, इस तीनों से मिलकर बनता है जर्मन सिल्वर, जिसमें कि एक्चुअली में सिल्वर होता ही नहीं है, ठीक है ना। तो सिल्वर, जर्मन सिल्वर से भी कई बार एग्जाम में प्रश्न पूछा जाता है। इसी तरह सिल्वर के कुछ और कंपोनेंट हैं दोस्तों, जैसे सिल्वर आयोडाइड है, सिल्वर नाइट्रेट है, ठीक है ना। इसी तरह याद रखेंगे दोस्तों सिल्वर ब्रोमाइड है, इन सभी का भी यूज याद रखेंगे, कई बार एग्जाम में प्रश्न बनते हैं। जो सिल्वर आयोडाइड है इसका यूज कहाँ पर होता है, तो आर्टिफिशियल रेन यानी कृत्रिम वर्षा में, जो आर्टिफिशियल रेन होता है ना उसमें यूज किया जाता है सिल्वर आयोडाइड का। जो सिल्वर नाइट्रेट है इसका यूज दोस्तों वोट की इंक में करते हैं, याद रखेंगे जो वोट की इंक होती है ना जिसे इंडेलिबल इंक बोलते हैं, उसका उसमें किसका यूज करते हैं, सिल्वर नाइट्रेट का। और सिल्वर ब्रोमाइड का यूज दोस्तों करते हैं किसमें, फोटोग्राफी में।
जो फोटोग्राफी होती है ना, फोटोग्राफी, उसमें सिल्वर ब्रोमाइड का यूज़ किया जाता है। ये सारे फैक्ट्स याद रखेंगे, सारे के सारे फैक्ट्स दोस्तों बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं आपके एग्जामिनेशन पॉइंट, कई बार यहाँ से एग्जाम में प्रश्न पूछे गए हैं, ठीक है। तो चलते हैं हम लोग दोस्तों, और याद रखेंगे सिल्वर का जो एटॉमिक नंबर होता है वो कितना होता है, 47। अगले फैक्ट की तरफ चलते हैं हम लोग। तो अब देखिए यहाँ से प्रश्न पूछा जाता है कलर ऑफ ग्लासेस से कि क्या जो ग्रीन कलर होता है वो किसके कारण होता है, या रूबी रेड किसके कारण होता है, पीकॉक ब्लू किसके कारण होता है, रेड किसके कारण होता है, ब्राउनिश ब्लैक किसके कारण होता है। अलग अलग रंग के जो आप कांच को देखते हैं ना, उसमें उस रंग के लिए अलग अलग प्रकार के कंपाउंड को मिलाया जाता है। तो आपको यहाँ पर जो इंपॉर्टेंट है आपको उसने उसे याद रखना है। जैसे आपको सबसे इंपॉर्टेंट है deep blue, very very important, कई बार एग्जाम में पूछा गया डीप ब्लू जो होता है उसके लिए क्या मिलाया जाता है, कोबाल्ट ऑक्साइड, सबसे पहली बात। दूसरा याद रखेंगे ग्रीन, ग्रीन के लिए क्या मिलाया जाता है, सोडियम क्रोमेट या फेरस ऑक्साइड, ये भी हमारे लिए काफी इंपॉर्टेंट है। जो ऑरेंज रेड है ये सेलेनियम ऑक्साइड इसमें मिलाया जाता है, उतना ज्यादा महत्वपूर्ण नहीं है। यहां पर याद रखेंगे जो रूबी रेड है फिर ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसमें क्या मिलाया जाता है, गोल्ड क्लोराइड या पर्पल ऑफ कैसियस। उसके बाद याद रखेंगे जो ग्लिटर रेड होता है उसके लिए क्यूप्रस ऑक्साइड और कैडमियम सल्फाइड मिलाया जाता है। ये सारे क्या हैं, कंपाउंड हैं, इसी को मिलाकर कांच का अलग अलग रंग बनाया जाता है, ये भी हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना। और ये याद रखेंगे मैग्नीज डाइऑक्साइड, इससे blue to light orange colour बनाया जाता है। Cuprous salt very very important, red colour जो कांच का होता है वो कैसे तैयार किया जाता है, क्यूप्रस सॉल्ट को मिलाकर तैयार करते हैं। इसके बाद कैडमियम सल्फाइड से येलो लाइक लेमन, जो लेमन का जो जैसा येलो होता है ना वैसा येलो कांच तैयार करने के लिए कैडमियम सल्फाइड मिलाते हैं। और ये लास्ट वाला जो देख रहे हैं ब्राउनिश ब्लैक, ये भी हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, उसमें क्या मिलाया जाता है, कार्बन मिलाया जाता है। और कार्बन से आप याद रखेंगे ब्राउनिश, क्योंकि कार्बन का सबसे अच्छा जो नेचुरल स्रोत है क्या है, कोल। और कोल कैसा होता है, जो ओरिजिनल कोल होता है ना, सबसे जो बेस्ट कोयला होता है एंथ्रासाइट बेटा, वो कैसा होता है, ब्राउन ही होता है, भूरा ही होता है, ठीक है ना। तो ब्राउनिश ब्लैक याद रखेंगे, उसमें क्या मिलाया जाता है, कार्बन मिलाया जाता है। तो दोस्तों ये डिफरेंट डिफरेंट कलर है, और यहाँ से हर एग्जाम में आपके रेलवे के एग्जाम हो चाहे एसएससी के एग्जाम हो, डिफरेंट डिफरेंट एग्जाम में कई बार प्रश्न यहाँ से पूछे गए हैं। तो दोस्तों आज के मतलब एपिसोड में जो हमारा था यहीं तक रखते हैं हम लोग। ग्लास से इतने ही इंपॉर्टेंट फैक्ट्स पूछे जाते हैं आपके एग्जाम में। और दोस्तों अगर आप लोगों को मतलब ये जितने भी फैक्ट्स मैं बता रहा हूँ सारे फैक्ट्स आप देख कर जाएंगे, एक भी आपके सवाल ग्लास से रिलेटेड सवाल आपके छूटने वाले नहीं है एग्जाम में, ठीक है ना। बाकी दोस्तों हम लोग अगली क्लास के अंदर अगले एपिसोड में मिलते हैं, नए मतलब टॉपिक के साथ मिलेंगे। आप लोग अपने टॉपिक्स के बारे में आप लोग टॉपिक्स के बारे में कमेंट में जरूर सजेशन दीजिए। और दोस्तों वीडियो कैसा लगा आप लोगों को ये भी आपको बताना है, ठीक है। तो दोस्तों अगर आप लोगों को मज़ा आ रहा है तो वीडियो को लाइक करेंगे, वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करेंगे और जितने भी नए छात्र हैं वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी करेंगे। तो दोस्तों मिलते हैं हम लोग टू the point के अगले एपिसोड में एक नए टॉपिक के साथ और उससे रिलेटेड फैक्ट्स के साथ। तब तक के लिए आप लोग पढ़ते रहिए and have a good day.